संज्ञा नाउन। देखिए, पढ़िए और समझिए। मेरा नाम नीता है और मेरा नाम नेहा। तुम इस पार्क में रोज आती हो? हाँ, मैं और मेरा शेरू रोज शाम को यहाँ खेलने आते हैं। मुझे यहाँ की हरियाली बहुत अच्छी लगती है। क्या तुम दिल्ली में पहली बार आई हो? हाँ, मैं पहले अपने माता-पिता के साथ आगरा में रहती थी। मुझे तुमसे मिलकर बहुत खुशी हुई। मेरे पास बिस्किट है, लो तुम भी खाओ। धन्यवाद। अब थोड़ी ठंडक सी लग रही है, अब हमें चलना चाहिए। हाँ, चलो, कल फिर हम यहीं पर मिलेंगे। आपने नीता और नेहा की बातचीत को पढ़ा। उनकी बातचीत में रंगीन शब्द नाम बता रहे हैं। ऐसे नामों को ही संज्ञा कहते हैं। इस बातचीत में आए नामों को अब हम अलग-अलग करके लिखते हैं। व्यक्ति के नाम नीता, नेहा, शेरू, माता, पिता। स्थान के नाम पार्क, दिल्ली, आगरा। वस्तु का नाम बिस्कुट। भाव के नाम हरियाली, खुशी, ठंडक। अतः हम कह सकते हैं किसी प्राणी, स्थान, वस्तु अथवा भाव के नाम को संज्ञा कहते हैं। नाम तरह-तरह के होते हैं, जैसे एक प्राणियों के नाम महात्मा गांधी, करीना कपूर, हाथी। वस्तुओं के नाम आइसक्रीम, जूते, खिलौना। स्थानों के नाम दिल्ली, आगरा, विद्यालय। भावों के नाम बुढ़ापा, सर्दी, हरियाली। दिए गए नामों को देखकर आप क्या समझे? यही कि प्राणियों, वस्तुओं, स्थानों, भावों आदि के नाम को संज्ञा कहते हैं। आपको अपने आसपास बहुत कुछ दिखाई दे रहा होगा। जो भी आपको दिखाई दे रहा है वह सब संज्ञा है, क्योंकि सभी का कोई ना कोई नाम होता है और नाम ही संज्ञा है। व्यक्ति, वस्तु, भाव, स्थान सब करवाते संज्ञा का ज्ञान। आओ पाठ दोहराएँ। नाम को ही संज्ञा कहते हैं। प्राणी, वस्तु, स्थान और भाव के नाम को संज्ञा कहते।